नमस्कार, आपका स्वागत है SHIVALIK JOURNAL में। मैं हूं अरविंद कुमार। दोस्तों, भारत मां की रक्षा करते हुए भारतीय सेना के एक और वीर जवान बलिदान हो गए। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में पिछले दो दिनों से चल रहे ऑपरेशन रक्षक में जिला सिरमौर के लाल प्रवीण शर्मा बलिदानी हो गए। आपको बता दें, प्रवीण शर्मा जिला सिरमौर राजगढ़ उपमंडल के पालू गांव के रहने वाले थे। वो वन para एसएफ में तैनात थे और उनकी उम्र सिर्फ 26 साल थी। वो अपने माता-पिता के इकलौते बेटे थे और दो महीने बाद ही उनकी शादी होने वाली थी। प्रवीण शर्मा के पिता राजेश शर्मा एक किसान हैं जो कि गांव में एक छोटी सी दुकान भी चलाते हैं। माता रेखा शर्मा का पुत्र के शहादत की जानकारी मिलने के बाद से ही रो रो कर बुरा हाल है। प्रवीण शर्मा की दो बहनें हैं, पूजा और आरती, जिनकी कुछ वर्ष पूर्व शादी हो चुकी है। परिवार का इकलौता सहारा देश के लिए अपने प्राण न्यौछावर करके चला गया। जिला सिरमौर के उपायुक्त सुमित खिमटा ने बताया कि बलिदानी प्रवीण शर्मा का पार्थिव देह सोमवार सुबह चंडीगढ़ पहुंचेगा। प्रशासन की ओर से चंडीगढ़ से पार्थिव देह को लाने के लिए एम्बुलेंस का प्रबंध किया गया है। उन्होंने कहा कि इस संबंध में राजगढ़ के एसडीएम को भी उचित दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। सोमवार को पैतृक गांव हब्बन में सैन्य सम्मान के साथ बलिदानी को राजकीय सम्मान और रीति रिवाज के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। प्रवीण शर्मा की शहादत से देश के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में दुख की लहर है। इससे पहले 24 जुलाई को श्रीनगर के नज़दीक आतंकियों के साथ मुठभेड़ के दौरान गनर दिलावर खान बलिदान हो गए थे। वह हिमाचल के जिला ऊना के रहने वाले थे। SHIVALIK JOURNAL वीर सपूत प्रवीण शर्मा को उनकी शहादत के लिए कोटि-कोटि नमन करता है। जय हिंद, जय भारत।